नमस्ते दोस्तों, जितना बड़ा यश चाहिए utni badi imtehan hogi. इसके मैं आपको कुछ एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। अगर पंद्रह हजार की नौकरी है तो उसका वॉक इन interview होता है, और अगर पचास हजार की नौकरी है तो उसका प्रॉपर interview होता है और कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अगर तीन लाख की नौकरी होगी तो बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत इंटेलिजेंट आंसर आपको देने पड़ते हैं। और बीस लाख की नौकरी होगी तो, तो पूरा आपको आपकी imtehan हो जाती है। और एक मैं आपको एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। हमारे यहाँ कुछ, अ, फूड कंपनी में कुछ स्टूडेंट्स आते हैं, मतलब फूड टेक्नोलॉजी करके उनको जॉब एक्सपीरियंस चाहिए होता है, तो इसलिए वो फ़ोन करते हैं और हम सोचते हैं कि चलो उनको थोड़ा एक्सपीरियंस मिल जाएगा, इसलिए हम उनको तुरंत हाँ बोल देते हैं। फिर पहले दिन चार घंटे आते हैं, दूसरे हफ्ते से दो घंटे आते हैं, फिर तीसरे हफ्ते से एक घंटा आते हैं, फिर डायरेक्ट छः महीने से आते हैं कि हमें सर्टिफिकेट चाहिए। मतलब इजी interview दिया, पास हो गए, तो उनको उसका, उसके पीछे कुछ सिंसेरिटी उनको नहीं लगती। मेरी लड़की अमेरिका में पढ़ने को गई थी ट्वेल्थ के बाद, और उनका कोर्स जो था उसमें दो semester you can work in some companies in America. तो कुछ दो लाख रुपए salary उनको मिलती है महीने की। तो उसका interview तीन घंटे चला। हर कंपनी में जाती थी, तीन तीन घंटे interview. फिर दो तीन कंपनी के बाद वो सिलेक्ट हो गई। कहने का मतलब ये कि जितनी ज़्यादा मुश्किलें हमें आती है उतना success हमें बड़ा मिलता है। जितना संघर्ष बड़ा उतनी जीत शानदार होगी। Thank you very much, have a nice day.